दोस्तो आज हमारी वीडियो का टोपिक है ECB में कितने रिले लगी होती है और सबी रिलोगा क्या-क्या नाम होता है दोस्तो आज का जो हमारी वीडियो है इलेक्टरिक इंटर्वी और इंडिस्टीज में प्रैक्टिक वर्क के लिए बहुत ही हैल्पुल है दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो सबसे पहला हमारे मन में एक सवाल आता है ECB में कितने रिले लगी होती है और इन सबके क्या-क्या नाम होती है दोस्तों सबसे पहले हम इसी कोश्चन की बात करते है हमारी ECB में कितने टाइप की रिले होती है उनके क्या-क्या नाम होते है दोस्तों हमारी ECB की बात करे तो सबसे पहली जो रिले होती है संट कोईल रिले यानि कि संट रिले होती है दोस्ती दूसरी हम बात करते है UV relay यानि कि इसको हम Under Rated Voltage यानि कि Under voltage relay भी बोल सकते है UVR relay भी बोल सकते है दोस्तो तीसरी relay लaghी होती है एक हमारे ΑCV में closing relay इसको हम closing relay बोलते है दोस्तो इन तीनो आलेडि हमने एक details में video बना रखी है मैं वीडियो का link description में डाल दूँगा अगर आप Micrologic Controller Relay के बारे में details में जानना चाते हैं तो वीडियो देख सकते हैं दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे तीनों Relay दोस्तों यो हमारी SunT Relay, SunT Coil Relay और UV Relay और Closing Relay दोस्तों इन तिनों को क्या working है और इसको हम बात करेंगे इन तीनों पर दोस्तों सबसे पहले हम बात करें कि हमारी SunT Coil Relay हम पहले अंबर पर बात करते हैं जो हमारी SunT Coil जो है इसको हम SunT Relay बोलते है दोस्तों इसका क्या कारी होता है दोस्तों इसका मुख्य कारी होता है इसको remote से हम remote दोवारा यानि कि कहीं से भी इसको control कर सकते है यानि कि इसके switch को हम जो इस पर आप देख रहे हैं switch से on off ना करके कहीं से on off करा सकते है दोस्तो इसका मुख्य कारी है यही होता है दोस्तो जो हमारी sent coil relay होती है इसका कारी क्या होता है दोस्तों remote यानि इसको remote दौरा switch दौरा जो आप देख रहे हो बटन है इन बटन से ना on-op करके हम कहीं दूर से on-op करा सकते हैं कहीं से भी हम दोस्तो नमबर दो पर बात करें हमारी यूवी रिले दोस्तो इस रिले का क्या कारिया होता है और यह क्या हमें क्या प्रोवाइड करती है यानि कि हम इसका क्या कारिया होता है दोस्तो यूवी रिले अंडर वोल्टेज रिले दोस्तो इसका नाम ही कुछ ऐसा है आप लोग सम देते हैं कोई इससे बी लगी ओई हुई है उसमें इंपुट आ ह bout 440 ओर रहा है और ॉट्पुट में जा रहा है 440 30 skilled से चाहब्स स्याथCumes इस तरीके से काम करती है या वोल्टेज बे यानि कि 400 वोल्टेज बे हमने सेटिंग की है अगर किसी कारण हमारा जो बोल्टेज ड्रोप होता है या कम हो जाता है तो यह क्या करता है 400 वोल्टेज पर जाते ही जो हमारी ACB को है ट्रिप करा देता है यह बंद करा देता है दोस्तों इसका कारीए होता है कि अगर यह इसको बंद नहीं कराएगा दोस्तों हमारा कोई log चल रहा है लोड चलने से क्या होगा दोस्तों हमारे voltage ड्रोब होंगे तो हमारे लोड़ पर की जो एफेसेंसी है वो बहुत जाते बढ़ जाएगी है जिस कारण क्या होगा हमारों कॉम्पोनेंट यानि उपरन कोई खराब भी हो सकता है तो यह हमको सेफटी देता है अंटर वोल्टेज के लिए यू में रिले दोस्तो इसका कारी यह होता है दोस्तो अब बात करते हैं जो हमारी कोलोजिंग रिले नमबर तीन पर हमारी एक कोलोजिंग रिले यानिके इसका क्या कारी होता है दोस्तो यह जो कोलोजिंग रिले होती है यह हर एक ACB में नहीं लगी होती है दोस्तो जो हमारी ACB होती है वो मुख्ये दो परका एक तो होती है MOD, एक होती है EDO, एक होती है MDO, एक होती है EDO, दोस्तों यह हमारी दो टाइप की जो ACB होती है, दोस्तों उसमें क्या होता है, दोस्तों जो हमारी EDO होती है, तो EDO होती है, इसमें हमारी CLOSING RELAY होती है, MOD, MDO जो होती है, इसमें हमारी CLOSING RELAY नहीं होती है, द दोस्तो जो हमारी क्लोजिंग रिले होती है वो । में होती है दोस्तो थो कैसे पता करेंगे हमारी कौन सी एसी बी एडी ओ है कौन लगी होगी दोस्तों इसका एक कारी और होता है जो हम अपनी जो हमारी AACB होती है इसको automatic control कर सकते यानि automatic PLC दवारा own off करा सकते हैं यानि कि हमारे जो programming logic controller होता है दोस्तों उससे हम क्या करा सकते हैं हमारी closing relay का काम होता दोस्तो कई बार आपने देखा होगा हमारे किसी किसी पैनल में यानि कि जिसमें EDO लगी होगी दोस्तो EDO टाइप की जो हमारी ACB लगी होगी जिस भी LTE पैनल में आपने देखा होगा उसमें TNC स्विच होता है दोस्तो आपने कुछ इस तरह का देखा होगा TNC स्विच होत यह सिर्फ उसी ACV में आपको TNC स्वीच देखने को मिलेगा जो हमारी MDO हो गई उसमें हमारा TNC स्वीच नहीं होता है दोस्तों इसकी मुख्य पैचान यहीं होती है दोस्तों आई होग दोस्तों वीडियो कैसी लेगी आपको जरूर बताईएगा कमेंड़ों वीडियो अच्छी लेगी है तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो हमारे चैनल को सस्क्राइब कीजिए दोस्तों अगर आप इलेक्टर की वीडियो देखना पसंद करते हो तो हमारे चैनल को एक बार विजिट जरूर कीजिएगा